कहते हैं, बुरा वक्त कभी भी बता कर नहीं आता, मगर सिखा समझा कर बहुत कुछ जाता है. कोई भी परिस्थिती हमारे जीवन में आती तो है, मगर हम उसको किस तरह से लेते हैं, और अपने जीवन को किस तरह से बहतर बनाते हैं उसके आने के बाद, ये सिर्फ और सिर्फ हम पर निर्भर करता है. अगर हमने मन में सोच लिया कि हम इस परिस्थिती से जीवन में बहतर ही होंगे, तो हमें कोई नहीं रोक सकता. लेकिन अगर हमने किसी एक परिस्थिती के बाद खुद को ही निराश कर लिया ये सोच लिया कि इसके बाद हमें यहां से कोई नहीं निकाल सकता तो हम अपनी किस्मत खुद बंद कर रहे हैं तो आज हम ये निश्चे करते हैं कि हम हमारी जिन्दगी में आने वाली हर परिस्थिती को सिर्फ एक सकारात्मक रूप से देखेंगे और इस तरह से देखेंगे कि वो हमारे अगले दिन को और बहतर बनाए तो चलिए ध्यान में जाते हैं और इसे अपने अंदर हमेशा के लिए बसाते हैं एक आराम दायक सिती में बैठ जाएं कमर सीधी रखें हाथों को गोद में रख लें अब आखे बंद कर लें एक लंबी गहरी सांस भरें इसे रोकें और अब सांस मूँ से छोड़ते हुए सारी नकारात्मकूर्जा बाहर जाने दीजिए एक और लंबी गहरी सांस भरें और इसे रोके रखें और अब इसे मूँ से छोड़ते हुए अपने कंधों को धीला छोड़ते हैं अपने कमर को धीला करते हैं अपने पैरों और हाथों को धीला करते हैं एक और लंबी गहरी सांस भरें और इसे रोकें और आब मुँ से सांस छोड़ते हुए अपने दिल को अपने पीट को अपनी मास पेशियों को जबडे को अपनी आखों को कानों को सब हिस्सों को धीला छोड़ते जाएं इन में स्थित किसी भी तरह की रुकावर्ट ही अतना हो तो उसे पिघलने दीजिए और देखिए कि आपके साथ आज एक दिव्वे शक्ती है जो आपकी हर तरहा से सहायता कर रही है कि किसी भी तरहा के बुरे विचार बुरे वाक्षे आपके अंदर ना रहे और अब आप धीरे धीरे उन्हें अपने अतीत में ही पीछे छोड़ जाएं और एक सुनहरे भविश्य की बढ़ने लगें। एक नए विवेक एक नई शान्ती से लंबे गहरी सास भरिये चहरे पर मुस्कान आने दीजिये और देखिये कि सफेद प्रकाश आपके शरीर के चारो ओर आ गया है आपको घेर चुका है और ये आपको और उरजावान बना रहा है आपकी उरजा धीरे धीरे और बढ़े ज जा रही है और अब आप एक शुक्र गुजार स्थिती में पहुँच रही हैं जो हो चुका है उसे हम बदल नहीं सकते मगर हम उसके बारे में क्या सोचते हैं वो हम जरूर बदल सकते हैं तो अब हर उस बुरी स्थिती को हम नए नजरिये से देखेंगे उस स्थिती से अगर कोई भी एक अच्छा काम हुआ है तो हम अपना सारा ध्यान सिर्फ उसे एक अच्छे काम पर केंद्रित करेंगे और उस भावना को अपने अंदर बढ़ाते जाएंगे बढ़ाते जाएंगे देखें कोई भी पहली एक स्थिती हमें बाकि किसी चीज़ पर ध्यान नहीं देना इस स्थिती से पैदा हुए किसी भी एक चीज़ की अच्छाई पर ध्यान दे और आप बस उस पर निरंतर ध्यान देते जाएं हमें और कोई बात नहीं सोचनी देखिए क्या पता इसकी वजह से आप कहीं न कहीं किसी नए इनसान से मिले हैं या किसी एक नए कला से जुड़े हैं उस पर ध्यान दे याद रखे हम हर चीज़ बदल नहीं सकते मगर उसे सुईकार करने के बाद हम उसके अच्छे पहलू देख कर अपने जीवन का रस्ता बदल सकते हैं जिस तरह कि हमारी सोच होती है हमारा अगला दिन उसी सोच से बनता है इस बात को समझ लें और इसे ध्यान करते हुए सिर्फ और सिर्फ उन अच्छे वाक्यों पर ध्यान दे अच्छी परिस्थितियों और लोगों पर ध्यान दे अच्छे भाओं पर ध्यान दे जो आपके साथ अभी भी चुड़े हुए हैं कुछ पल अपने आपको इसी स्थिति में रहने दे झाल झाल ये मुश्किल जरूर हो सकता है मगर इसे करने से हम अपने जीवन का पूरा रस्ता बदल सकते हैं ये करने के बाद जिंदगी में कभी भी आप हार नहीं सकते क्योंकि जिस व्यक्ति ने हर परिस्थिती को सुईकार करने की ठान ली है वो खुद ही हर परिस्थिती का मालिक बन जाता है याद रखें आपके पास चुनने की शक्ती है तो आज से अपने हर विचार को चुनना शुरू कीजिए इस भाव को अपने अंदर बहने दीजिए और बढ़ने दीजिए और सकारात्मक उर्जा अपने अंदर उत्पन होने दीजिए देखे किस तरह से आप अपने मस्तिश्क को अपने काबू में कर रही है और किसी भी परिस्थिती को अब आप अपनी एक नई दृष्टी से देख रहे है इस भाव को अपने अंदर पूरी तरह से समाने दीजिए एक नया जोश, एक नई खुशी अपने अंदर बहने दीजिए नई दृट्टा के साथ अब हम धीरे धीरे वापस आएंगे हर पल हम अपने उपर काबू रखेंगे एक लंबी गहरी सास भरिये चहरे पर एक मन से मुस्कान लाईए और अब धीरे धीरे इसे अपने जहन में बसाते हुए हम वापस आएंगे दुनों हथेलियों को आपस में रखड़िये और इसे अपनी आखों पे रखतीजिए अब धीरे से आखे खोलिये स्वागत है आपका स्वागत है आपका